ट्रक की टक्कर से पल्टा आटो C&G रिक्षा खबर जन्पद बांदा से है जहां पर एक आटो C&G रिक्षा को ट्रक ने टक्कर मार दी जिसमें मौजूद सवारी हुई घायल आपको बता दे की आटो ड्राइवर सहित लगभग आठ लोगों की हालत काफी गंभीर बताई जा रही है जिन्हें बांदा जिला चिकित साल्य में भरती कर आया गया बताते चले की घायल लोगों को काफी गंभीर चोटे आई है लेकिन आटो ड्राइवर की हालत ज्यादा खराब बताई जा रही है मिली जानकारी के अनुसार मजदूरों को लेकर पैगंबर पूर गिर्वा से बांदा आ रहे थे सभी लोग सभी लोग बांदा में मजदूरी करने के लिए आ रहे थे तभी सामने से आ रहे तेज रफतार ट्रक ने आटो में टक कर मार दी जिसकी जानकारी होते ही आनन फानन में आसपास के लोगों ने घटना को देखकर घायलों की सहायता की और सभी को जिला अस्पताल बांधा भेजा गया है जहां पर सभी का इलाज चल रहा है। आपको बता दे कि यह पूरा मामला जन्पत बांधा के बांधा पुर्वा शहर कोतवाली नगर के पास का बताया जा रहा है। रिपोर्ट प्रभंजन कुमार गुपता जिला समवाद दाता बांधा एसीपी भारत न्यूस चैनल लगवक कितने लोग घाल हुए तो यह लोग सब मजदूर थे क्या करने आ रहे थे मजदूर करने कहां से आ रहे थे अगंबर पूर से अगंबर पूर के रहे वाले सब राइबर भी करें थाला को लगत्या पेज़ामपूर का जिरुआ जिरुआ तो यह घटना किसा पर हुई यह बांधा फुर्माने कर लें ट्रेक वर टेम्पूशी हुआ है मेरा नाम नंकू यह लोग कौन है आपके यह मेरा बादिजा और यह क्या नाम है इन लोग मालूम राम धनी व्यकों है राम धनी अबल ये कोशन है विभतिजा इसका क्या नाम है इसका दिनेश दिनेश गटला हुई गाड़ों एक्षेन होगे और का इसे हुआ है ट्रक्स से हुआ किस ज़ब भी बाधापुर्वा के पाद बाधापुरुबाद बहने वाले वाले का इसे लोग एगंबभपूर ठाना धिरुबा रेक्षाना और क्या करने आ रहे थे कितने लोग है कितने लोग है कितने लोग है कि अधर से एक आटो आ रहा था बाधा पुर्वा की तरब से नगर के लिए और इधर से एक ट्रक जा रही थी ट्रक ने टेंपो में टक्कर मार दी है जिसमें उसमें सवार ड्राइवर सहित कुल आठ लोग घायल हुए है जिसमें ड्राइवर की हालत गंबीर बताई जा रही है जिसको चिकित्साप के उपरांत कानपूर के लिए रेफर किया है थाना कौतवाली नगर पर इस गिर्वां थाना छेतर के रहने वाले हैं